नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ राजन और आज हम 11th class के alternative english के when autumn came नाम के पोएट्री के सारे क्वेश्चंस और उनके आंसर्स देखेंगे। तो मैंने हर तरीके के छोटे और बड़े क्वेश्चंस को यहाँ पर अरेंज किया है और उनके आंसर्स को भी यहाँ पर लिखा है, लेकिन इन्हें समझने से पहले आपको इस पोएट्री का मतलब समझ आना चाहिए। तो अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है इस पोएट्री से रिलेटेड या फिर आपको इसका समरी नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कीजिए, हमने इस पोएट्री के समरी पर एक वीडियो बनाया है, आप वो देख सकते हैं। और अगर आपको इन सारे क्वेश्चंस और आंसर्स का एचडी पिक्चर भी चाहिए तो वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कीजिएगा। तो आइए अब पहले क्वेश्चन से यहाँ पर शुरुआत करते हैं हम। Explain the impact of autumn on the trees when autumn came. तो जब शरद ऋतु का आगमन हुआ तो पेड़ों पर इसका क्या प्रभाव पड़ा, इसके बारे में आपको बताना है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। The autumn changed the lives of the trees quite drastically. When autumn came, it stripped the trees down to the skin and left their ebony bodies naked. It also scattered the yellow leaves of the trees over the ground. तो जब शरद ऋतु का आगमन हुआ या फिर जब शरद ऋतु की शुरुआत हुई, तब उसने पेड़ों की ज़िंदगी को पूरी तरीके से बदल करके रख दिया। पेड़ों के खाल जो हैं वो ज़मीन पर गिर गए और एक तरीके से पेड़ नग्न अवस्था में रह गए और पेड़ों के जो पत्ते हैं, हरे पत्ते, वो भी पीले हो गए और वो भी ज़मीन पर बिखर गए शरद ऋतु की वजह से। What happens to the birds when autumn comes? तो जब शरद ऋतु का आगमन होता है या फिर जब शरद ऋतु की शुरुआत होती है तब पंछियों का क्या हालत होता है, देखते हैं इसका answer. When autumn comes, the branches of the trees dry up and the leaves fall off, and because of that the nests of birds get broken. Then sadly the birds leave their nests, they lose their happiness and their dreams get broken. So they get dropped into the dust even before getting hunted. जब शरद ऋतु का आगमन होता है तब बारिश ना होने की वजह से पेड़ों की डालियां सूख कर मुरझा जाती हैं, पेड़ों के पत्ते भी पीले होकर ज़मीन पर बिखर जाते हैं और इस वजह से पेड़ों पर जो पंछियों के घोंसले होते हैं वो भी टूट जाते हैं, वो भी गिर जाते हैं, जिसकी वजह से जो पंछियां हैं उनको अपना घोंसला छोड़कर किसी दूसरे जगह जाना पड़ता है और इस वजह से उनकी जो खुशियां होती हैं वो सब छिन जाती है शरद ऋतु की वजह से, और उनके सपने भी टूट जाते हैं और वो इतने दुखी होते हैं कि यहाँ पर ये कहा गया है कि वो मिट्टी में मिल जाते हैं शिकारी के शिकार करने से पहले ही। Next question, who is the poet of the poetry when autumn came? तो when autumn came कविता के कवि कौन है?
Faiz Ahmad Faiz is the poet of the poetry When Autumn Came. तो when autumn came कविता के कवि हैं फैज़ अहमद फैज़। अगला क्वेश्चन है, What does the poet pray for? तो कवि किस चीज़ के लिए प्रार्थना करते हैं? देखते हैं इसका answer. The poet prays for the mercy on trees and birds. The poet prays to God to bless the withered trees with lives and these get green again. Then birds will also get a place to live. तो कवि जो है वो पेड़ों और पंछियों पर दया करने के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं। कवि ये प्रार्थना करते हैं कि हे भगवान, आप इन मुरझाए हुए सूखे पेड़ों पर थोड़ा सा जीवन प्रदान करो, थोड़ी सी हरियाली लाओ यहाँ पर, ताकि जो पंछी भी हैं वो जी सके, वो भी अपने घर बना सके इन पेड़ों पर और सबका अच्छा हो सके। तो इसी चीज़ के बारे में वो प्रार्थना करते हैं। What are the things by which autumn is characterized? तो किन चीज़ों के ज़रिए शरद ऋतु का वर्णन किया गया है? तो इसका आंसर देखते हैं। Autumn is characterized by the withered trees which skin were stripped down and their yellow leaves were scattered over the ground. It is also characterized by the change of weather, which is too cold for the birds, and because of that they are forced to leave their nests and fly away to other places. तो अगर आपको इस पोएट्री का कॉन्सेप्ट समझ में आता है तो आपको पहले से ही पता होगा कि शरद ऋतु का वर्णन उन पेड़ों के बारे में बताकर किया गया है जिनके खाल छिलकर ज़मीन पर गिर गए हैं और जिनके पीले पत्ते भी ज़मीन पर पूरी तरीके से बिखर गए हैं। और शरद ऋतु का वर्णन मौसम के उस बदलाव से भी किया गया है जो पंछियों के लिए थोड़ा सा ज़्यादा ही ठंडा हो जाता है और वो ना चाहते हुए भी अपने घोंसलों को छोड़कर दूसरी जगह उड़ जाते हैं। Why does the poet invoke the god of May? तो कवि मे भगवान का आह्वान क्यों करते हैं? इसका आंसर देखते हैं। The poet invoke the god of May to bless the withered trees with lives and greenery so that the birds get their places to live and they find their happiness. तो कवि यहाँ पर मे भगवान की प्रार्थना, मे भगवान का आवाहन इसलिए कर रहे हैं ताकि भगवान इन मुरझाए हुए पेड़ों को थोड़ी सी ज़िंदगी दे, थोड़ी सी हरियाली दे और जो पंछियाँ हैं जिन्होंने अपने घोंसले खोए हैं वो दोबारा से रहने के लिए जगह पाएँ और थोड़ी सी खुशी मिले उनको। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखने से पहले आपके लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी कि ये जो पोएट्री है ये मेनली तीन चीज़ के ऊपर है। पहला तो ये कि ऑटम की वजह से पेड़ों ने क्या-क्या नुकसान झेले, दूसरा ऑटम की वजह से पंछियों ने कौन-कौन से नुकसान झेले, और तीसरा ये कि जो पेड़ों और पंछियों ने नुकसान झेले इसके लिए कवि ने भगवान के पास क्या और कैसे प्रार्थना किया।
तो इन्हीं तीन चीज़ के ऊपर बेस करके ये पूरा पोएट्री है और क्वेश्चन भी इन्हीं से रिलेटेड होगा। तो ये आपको बताना था, आपको हेल्प करेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखते हैं जो कि है number 7। What is the significance of yellow in the description of tree leaves? तो पेड़ों के पत्तों को पीला बताने का महत्व क्या है या फिर कारण क्या है? तो इसका आंसर देखते हैं। Yellow in the description of tree leaves signifies their lifeless state, whereas the green colour signifies their living state. तो पेड़ों के पत्तों को जब पीला बताया गया है तो इसका मतलब ये है कि वो पत्ते मुरझाए हुए हैं, वो थोड़े से सूखे हैं। और जब हरा बताया गया है तो इसका मतलब वो एकदम तरोताज़ा है, उन पत्तों में जान है। अब देखते हैं आठवां question, who do you think the poet has personified autumn as and why? यानी कवि ने शरद ऋतु की तुलना किस चीज़ के साथ की है और क्यों की है? तो आइए इसका आंसर देखते हैं हम। The poet in the poem When Autumn Came has personified autumn as an oppressor. This is because the way an oppressor persecutes others, similarly the autumn also tortures the trees very badly. The trees lose their skin and their leaves get yellow and get scattered over the ground. Due to that, the birds lose their nest which were built on the tree. So the autumn brings so many tortures just like an oppressor. कवि ने यहाँ पर शरद ऋतु की यानी कि ऑटम की तुलना ऑपरेसर यानी कि एक अत्याचार करने वाले व्यक्ति के साथ की है। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस तरीके से एक अत्याचार करने वाला व्यक्ति दूसरों पर बहुत सारे जुल्म उठाता है, उसी तरीके से ऑटम ने यानी कि शरद ऋतु ने भी पेड़ों पर और पंछियों पर बहुत सारे जुल्म किए हैं। वो क्या-क्या हैं? जब शरद ऋतु का शुरुआत हुआ तब पेड़ों के खाल जो हैं वो ज़मीन पर गिर गए, पेड़ों के पत्ते मुरझा गए और ज़मीन पर गिर गए, बिखर गए। और पत्तों के गिरने की वजह से जो पेड़ों पर पंछियों के घोंसले थे वो भी टूट कर गिर गए, जिस वजह से पंछियों को अपना घर छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ा, उन्हें भी बहुत ज़्यादा दुख का सामना करना पड़ा। तो ये सारे अत्याचार जो हैं ऑटम ने किए हैं, शरद ऋतु ने किए हैं। तो इस तरीके से उन्होंने, कवि ने दोनों की तुलना की है, ऑटम की और ऑपरेसर की, यानी कि एक अत्याचार करने वाले व्यक्ति की। तो बस इतने ही थे हमारे क्वेश्चन, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि ये छोटा सा पोएट्री है और ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है इसका। लेकिन अगर आपको लगे कि कोई भी क्वेश्चन मिस हो गया है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं उसका आंसर करूँगा। और अगर आपको कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड, फिर भी आप कमेंट कीजिए, मैं उसका आंसर करने की कोशिश करूँगा। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है इस पोएट्री का तो हमने समरी का वीडियो बनाया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए। और इन दोनों पेजेस का अगर आपको HD पिक्चर चाहिए फिर भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, आपको उन पिक्चर्स का लिंक मिल जाएगा। तो हम मिलते हैं आपसे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।